हरिही ओम स्री गुरुभ्यो नमाहा हरिही ओम इत्यार्षे स्रीमद रामायने वाल्मी कीए आधिकाब्ये बालकांडे त्रयो दशह सर्गहा पुनहा प्राप्ते वसंते तुपूर्नहा सम्वत्सरो भवत प्रसवार्थं गतोयस्थं हयमेधेन वीर्यवान अभिवाध्य वसिष्थं च न्यायत प्रतिपूज्य च अभ्रवीत प्रश्रीतं वाक्यं प्रसवार्थं द्विजोत्तमं यज्योमे क्रियतां ब्रम्हन् यतोक्तम्मुनिपुंगवा यताना विज्ञाह क्रियंते यज्यांगेशु विधीतां भवान्स्निग्दः सुह्रुन्मैयं गुरुष्चा परमुमान् वोडव्यो भवताचैव भारो यज्यस्य चोध्यतह तथेती चसराजानम् अब्रवीत द्विजसत्तमह करिष्ये सर्वमे वैतद भवता यत्समर्थितम् ततो ब्रवीद द्विजान वृद्धान यज्यकर्म सुनिष्ठितान स्थापत्य निष्ठितां स्चैव वृद्धान परमधार्मिकान् कर्मांतिकान शिल्पिकारान वर्धकीन खनकानपी गनकान शिल्पिनस्चैव तधैव नटनर्तकान् तथा शुचीन शास्त्र विदह पुरुषान सुबहुषृतान यज्यकर्म समीहंतां भवंतो राजशासनात् इष्टका बहुसाहस्री शिग्रमानियतामिती उपकार्याह क्रियंतांच राज्यों बहुगुनान्विताह ब्राम्हना वसतास्चैव कर्तव्याह शतशह शुभाह भक्षान अन्न पानेर बहु विह समुपेताह सुनिष्ठिताह तथा पौरजनस्यापी कर्त व्यास्च सुविस्थराह आगतानाम सुदूराच्च पार्थिवानाम पृथक पृथक वाजिवारनशालाश्च तथा शैया गृहनिच भटानाम भटानाम महदावास वैदेशिक निवासिनाम आवासा बहु भक्षावै सर्वकामै रुपस्थिताह तथा पौरजनस्यापी जनस्या बहु शोभणं दातव्या मन्नम विधिवत सकृत्या नतु लीलया सर्वे वर्ना यता पूजाम प्राप्नुवंति सुसत्कृताहां नचावग्या प्रयोक्तव्या कामक्रोध वशादपी यज्यकर्मसु ये व्यग्राह पुरुशाह शिल्पिनस्तथां तेशामपी विशेशेण पूजाकार्या यताक्रमं ये स्युहु संपूजिताह सर्वे वसुभिर भोजनेनचां यतासर्वं सुभिहितम्न किंचित्परिहते तथाभवंतह कुर्वंतु पृतियुक्तेनचेतसा ततह सर्वे समागम्य वसिष्थमिदमब्रुवन् यतेष्थम्तत्थ सुभिहितम्न किंचित्परिहते यतोक्तम्तत्करिश्याम्त् नकिंचित्परिहास्यते ततह सुमंत्र माहूय वसिष्थो वाक्यमब्रवीत् निमंत्रयस्व रुपतीन पृतिव्याम्येच धार्मिकाह ब्राम्हनान क्षत्रियान वैश्यान शूद्रांस्चैव सहस्रशः समानये स्वासत्कृत्या सर्वदेशेशु मानवान मिथिलाधिपतिम्शूरं जनकं सत्यवादिनं तमानये महाभागं स्वयमेव सुसत्कृतं पूर्वं संबंधिनंग्यात्म ततःपूर्वं ब्रवीमिते। तथा काशिपतिम्स्निग्धं सततं प्रियवादिनं सत्वृत्तं देवसंकाशं स्वयमेवानयस्वाः। तथा केकेयराजानं वृद्धं परमधार्मिकं श्वशुरं राजसिम्हस्या सपुत्रं तमिहानया। तथा अंगेश्वरं महेश्वासं रोमपादं सुसत्कृतं वयस्यं राजसिम्हस्या सपुत्रं तमिहानया। तथा कोसलराजानं भानुमंतं सुसत्कृतं मगधादि पतिम्षूरं सर्वशास्त्र विशारदं। प्राप्तिग्यं परमोधारं सत्कृतं पुरुशर्षभं राज्या शासन मादाय चोदयस्व नृपर्षभान। प्राचिनान सिंधु सौ विरान। सौ राष्ट्रेयाज्च पार्थिवान। दाक्षिनात्यान नरेंद्रास्च समस्थानानयस्वह संति स्निग्धास्च ये चान्ये राजानह पृति वीतले। तानानययताक्षिप्रम् सानुगान् सहबान्धवान् एतान् दूतैर् महाभागै राणयस्वरुपाग्यया। वसिष्ठवाक्यंतत्षृत्वा सुमंत्रस्थवरितंतदा व्यादिषत्पुरुशांत्स्तत्र राज्या मानयने शुभान् स्वयमेवहिधर्मात्मा प्रयातो मुनिशासनात् सुमंत्रस्थवरितो भूत्वा समानेतुम् महामतिही ते च कर्मांतिकाह सर्वे वसिष्ठाय महर्षये सर्वं निवेदयंतिस्मा यज्ये यदू पकल्पितं। तह प्रितो दिजस्रेस्थस्तान सर्वान् मुनिर्भ्रवीत। अवज्या नदातव्यं कष्य चिल्ली लयाभिव। अवग्यया कृतं हन्याद दातारं नात्रसंशयह ततह कैष्चित अहोरात्रईर उपयाता महीक्षितह बहुनी रत्नान्यादाय राग्यों दशरतस्यहा ततो वसिष्थह सुप्रीतो राजानम इदम अब्रवीत उपयाता नरव्याग्र राजानस्तव शासनात् मयापी सत्कृताह सर्वे यथार्हं राजसत्तमं यज्ज्यम् चकृतं सर्वं पुरुशैही सुसमाहितैही निर्यातुच भवान्यस्थं यज्यायतनमंतिकात् सर्वकामय रुपहृतै रुपेतं वैसमन्ततः रस्टुमर्ह सिराजेंद्र मनसेवा विनिर्मितं तथा वसिष्ठ वचनाद रुश्यस्रुंगस्य चोभयोहो दिवसे शुभनक्षत्रे निर्यातो जगतीपतिही ततो वसिष्ठ प्रमुखाह सर्वएवद्विजोत्तमाह रुश्यस्रुंगं पुरस्कृत्य यज्यकर्मारभंस्तदा यज्यमातं गताह सर्वे यथा शास्त्रम यथा विधी श्रीमांच्च सह पत्नीभी राजा दीक्षामुपाविषत् हरिही ओम स्री गुरुभ्यो नमह हरिही ओम इत्यार्शे स्रीमत रामायने वाल्मी कीये आधिकाव्ये बालकांडे त्रयोदशह सर्गह संपूर्णम्